ShubhamAkolkar इनका सवाल ऐसा है, साइंस का जो भी ज्ञान है उसके आगे योगिक सायन्स है, और इसलिए सामान्य जो लोग होते हैं उनके सेंसेस को योगिक सायन्स समझ में नहीं आता है, इसलिए वो विश्वास नहीं रख पाते हैं। ऐसा जग्गी वासुदेव जी कहते हैं। इसके बारे में आपका क्या कहना है? ये बातें तो मैं बचपन से सुनते आया हूं, यानी जग्गी वासुदेव के नहीं है। ये आपका जो साइंस है, उसका तर्क है, उसका ज्ञान है, उसके परे आध्यात्मिक स्पिरिचुअलिटी है। ये बातें मैं बचपन से सुनते आया हूं। मेरा उस पर विश्वास भी था, बहुत मानता भी था। मैं खुद आध्यात्मिक बनना चाहता था। सभी तरीके के ये सेंसेस के परे जो योग्यताएं हैं, क्षमताएं हैं, जिसको रियलाइजेशन कहते हैं, मोक्ष कहते प्राप्त करने के लिए, उसको साक्षात्कार कहते हैं, ये सभी बातें मैं अपने जीवन में प्राप्त करना चाहता था। इसीलिए तो कई बाबाओं का भक्त था। उन चीज़ों का मेरा बहुत अच्छा अध्ययन है, उन चीज़ों की मुझे बहुत अच्छी जानकारी है। ये टिपिकल भारतीय बाबाओं की भाषा है। इस भाषा को अलग शब्दों में रखा जाता है कि जहां आपका साइंस खत्म होता है वहां से आध्यात्मिक क्षेत्र शुरू होता है, धर्म का क्षेत्र शुरू होता है। आपके पांच सेंसेस के जरिए उसको आप नहीं समझ सकते, नहीं जांच सकते। यह आपके समझ के परे है। भाई, हमारे सेंसेस के परे हैं, समझ के परे हैं। जिनके पास छठी सेंस होगी उन्हीं को वो समझता है, और आप तो दावा कर रहे हो परे होने के बावजूद आपको समझता है। आपको तो समझता है ना, हमें तो सेंस नहीं है, छठवीं सेंस आम आदमी को, आपको तो है ना। फिर आपको है तो सिद्ध कीजिए ना। आपको छठी सेंस से सब समझता है ना योगिक सायन्स आगे का, तो विज्ञान के नियम में जो बैठता नहीं ऐसी बात सिद्ध कीजिए, आगे आइए, पूरी दुनिया आपके चरणों पर माथा टेकेगी, नोबेल प्राइज के ऊपर की बात आपको मिलेगी। कौन सी ऐसी बात है? एक तो बात रखिए।
मान्यता ऐसी है कि जिनको साक्षात्कार प्राप्त होता है उनको दुनिया का सारा ज्ञान प्राप्त होता है और अंतिम ज्ञान भी प्राप्त होता है। भूत भविष्य वर्तमान भी उनको समझता है। वे कोई भी चमत्कार कर सकते हैं, रोगों की बीमारियाँ ठीक कर सकते हैं। क्या ये बात सही है? ये सभी मान्यता है इसमें। तो सिद्ध करने के लिए आगे आइए। मैं करीबन पचास यूनिवर्सिटीज में गया हूं व्याख्यान के लिए, और मैंने हमेशा एक सवाल वहां पूछा कि लोग कहते हैं कि आज का विज्ञान बहुत अधूरा है, विज्ञान को काफी चीजें मालूम नहीं है, उसके परे बहुत सी चीजें होती है। ये जो अधूरा विज्ञान है वो धर्म को और आध्यात्म को समझ नहीं सकता है, कई सवालों के जवाब नहीं दे सकता है। इसलिए मैं भाषण शुरू करने के पहले ही आपके सामने रखता हूं कि मेरा भाषण खत्म होने के बाद में ऐसा एक सवाल पूछिए कि जिसका जवाब आज का विज्ञान नहीं दे सकता है। मेरी शर्त इतनी है कि सवाल सच होना चाहिए। फिलोसॉफी में जिसको मूर्खतापूर्ण सवाल कहा जाता है उस ढंग का सवाल नहीं होना चाहिए। उदाहरण के तौर पर अगर किसी ने पूछा कि कल जाकर बकरे को अगर अंडा हुआ तो उसका साइज क्या होगा, ये मूर्खतापूर्ण प्रश्न है। बकरे को अंडा होना पॉसिबल नहीं, वो अंडज प्राणी नहीं है, सस्तन प्राणी है, इसलिए वो बच्चा ही पैदा करेगा डायरेक्टली। और वो मेल है, मेल को तो बच्चा होता नहीं है। तो जो नेचर में घट सकता है, घटता है, ऐसा कोई भी सवाल आप पूछिए जिसका जवाब आज के विज्ञान ने नहीं ढूंढा है, लेकिन सिक्स सेंस को वो जवाब मिलता है, ऐसा एक सवाल पूछिए। और इन पचास यूनिवर्सिटीज में एक भी व्यक्ति ऐसा सवाल आज तक नहीं पूछ पाया है। अब आप सवाल पूछेंगे आत्मा विज्ञान को कहां पता है? अरे है ही नहीं तो कैसा पता चलेगा? आत्मा है सिद्ध कर कर बताओ ना। छठी सेंस है ना आपके पास, उसके आधार पर सिद्ध कर बताओ ना। हमको नहीं दिखता ना, मान्य हमको नहीं दिखता, आप सिद्ध करो ना। आत्मा का अस्तित्व बताओ ना, आपको तो कुछ भी संभव है। अब जि-, जिसकी छठी सेंस जागृत होती है वो आत्मा रूप कहीं भी जा सकता है। ठीक है, बाजू का जो रूम है वहां पर हम चीजें रखेंगे, वहां वीडियो शूटिंग की सब व्यवस्था करेंगे। आप जाइए आत्मा स्वरूप वहां पर, वो सब चीजें देखकर आइए और हमको बताइए यहां पर।
कितने प्रकार के आह्वान हो सकते हैं? तो मित्रों, यही बाबाओं की भाषा होती है। लोगों को ठगने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। हजारों सालों से होते आया है। आज विज्ञान इतना विकसित होने के बाद भी ये दावा किया जाता है। मेरा सीधा सामान्य सवाल है, छठी सेंस, पांच सेंसों के जरिए तो उन बातों को हम समझ नहीं सकते हैं, फिर क्यों यूट्यूब चैनल आप उपयोग में लाते हो भाई? क्योंकि जिसमें छठी सेंस जागृत होती है उसे तो टेलीपैथी आती है। आप एट ए टाइम लाखों लोगों के पास अपने विचार केवल अपने ब्रेन से भेज दीजिए टेलीपैथी के जरिए। क्यों आपको ये सिस्टम विज्ञान के उपयोग में लानी पड़ती है? कितने सवाल उठाए जा सकते हैं। मैं अभी इतना ही कहूंगा, जग्गी वासुदेव को अभी तक मैंने स्टडी नहीं किया, आपने जो सवाल पूछा उसी पर मैंने केवल जवाब दिया है। जिस दिन स्टडी करूंगा उसमें कितने अंतर्विरोध है, कितनी ठगी की बातें हैं, ये भी सामने रखूंगा। अब दिक्कत ऐसी है कि कुछ बातें बहुत अच्छी होती है, साइकोलॉजिकली मानव जीवन के लिए महत्व की होती है, ह्यूमन साइकोलॉजी का वो विषय होता है, वो विषय भी आध्यात्म से जुड़ा हुआ होता है। भाई पति पत्नी के संबंध कैसे होने चाहिए, एक इंसान ने दूसरे इंसान के साथ में कैसा बर्ताव करना चाहिए, ये यूनिवर्सल चीज़ है। ये पहले से धर्म के साथ में जुड़ी हुई थी, क्योंकि धर्म के साथ तो सभी ज्ञान जुड़ा हुआ था, सभी विषयों का ज्ञान जुड़ा हुआ था। ये जब कोई कहता है तो हमको लगता है कि ये बात इतनी अच्छी ये व्यक्ति कह रहा है, बहुत सच बात है, तो इसके साथ में जो बाकी बातें वो कह रहा है वो भी सच होनी चाहिए, और यही हम मार खाते हैं। इसीलिए मैं इस बात को कहकर रुकूंगा। हमेशा याद रखिए आप, विज्ञान में कहावत है, बहुत महत्व की कहावत है, न्यूटन जो सिद्ध करता है वही बात केवल सच है, महत्व की है। न्यूटन क्या कहता है इसको कोई महत्व नहीं होता है। मैं आचार्य दादा धर्माधिकारी इनके कारण रैशनल बना, ऐसे अपने आप को समझाता हूं। वो हमेशा कहते थे, भाषण की अपनी शुरुआत करते थे, मैं कहता हूं इसलिए मत मानिए। मार्क्स कहता है, गांधी कहता है, विनोबा कहता है, इसलिए मत मानिए। आंबेडकर कहते हैं, फुले कहते हैं, इसलिए मत मानिए। जो बात आपके तार्किक बुद्धि को जचती है, सही लगती है, उसी को अपने जीवन में स्वीकारिए। और वहां से मेरी तार्किक बुद्धि शुरू हुई, ऐसा मैं मानता हूं। आगे बदलते गया, मैं खुद रैशनल बना।
मैं भी यही कहूँगा, कोई भी व्यक्ति हो, चाहे Shyam Manav हो, चाहे कोई भी हो, जो कह रहा है केवल कह रहा है इसलिए बात मत मानिए। जो बातें सच है, विज्ञान की बातें हैं, बार बार उसको प्रूव किया जा सकता है, उनको ही सच मानिए। जो बात सच है उसको सच मानिए, किसी ने कहा इसलिए मत मानिए, चाहे वो जग्गी वासुदेव हो चाहे कोई भी हो। ये अगर शर्त हमारे जीवन में हम रखेंगे तो कई ठगी से अपने जीवन में अपने आप को बचा पाएंगे।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube channel Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।